रक्षा मंत्री जी एन आय के साथ बात करने के लिए धन्यवाद मेरा पहला सवाल चाइना को लेकर डिसेंगेजमेंट डिएसकलेशन को लेकर जो बातची चल रही थी वो एक किसम से रुक गई है अगला डेट अभी तक अनाउंस नहीं हुआ ऐसा क्यों हुआ है यह वाद सच है कि इंडोर चाइना के बीज्च ज्यों श्राइंड रौ चलह था उसे दूर करने के लिए दोनों देशों के बीच बातचीत का दोर चल ला था मिलिट्री लेबल पर हुआज ठो रही थी और साथ ही साथ डिप्लमेटिक लेबल पर भी बातचीत ठो रही थी लेकिन अभी कोई काम्यावी मिल नहीं पाई है। अगले राउंड की भी बैठक होगी, क्योंकि हाल में ही अभी WMCC यानि डिपलमेटिक लेबल पर बातचीत दोन देशों के बीच हुई है, लेकिन मिलिट्री लेबल पर बातचीत अगले राउंड में होने वाली है, वो कभी भी हो सकती है लेकिन अभी तक कोई सार्थक परिणाम नहीं निकला है, इस्टेटस को बना हुआ है, यथास्थिती बनी हुई है। तो अगर यथास्थिती बनी हुई है, उसका मतलब डिपलाइमेंट लेवल जो है, वो कम नहीं होने वाला हमारी तरफ से। यथास्थिती बनी रहेगी, इस्टेटस को किसी तरह से पॉजिटिव डिवलपमेंट नहीं माना जा सकता हूँ, यह लेकिन बातशीत चल नहीं है, इसलिए बातशीत के दुवारा कोई न कोई सकारात्मक परिणाम निकले, यह हमारी अप्यक्षा है। बातशीत बाक्चानल के जरेए चल रही है क्योंकि अभी तक डेट थो अनाउंस नहीं हुआ, मिलिटरी लेवल के हौ या फिर डिप्लोमाटि लेवल के हो, बाक्चानल चल रहे है। मैंने, उनके भी हाट लाइन मेसेज आये थे, हमारे भी हाट लाइन मेसेज उनको गए हैं, बरावर अभी किन किन मुद्दों पर बाचीत होगी, इस संब्द में मेसेज़स का आदान प्रदान दोनों डेशों के बीच हो रहा है। पचास साल के बाद, 2020 में बुलेट्स चली हैं, लाइन ओफ एक्चर कंड्रोल पर, आप रक्षा मंत्री हैं, आपको क्या लगता है कि शांती की कोई संभावनाएग आपको जरा भी दिख रही है। भारत तो सढ़यू से ही विश्ष शांती का पुझा दी रहा है। कि जैसे कहते हैं, बहुत काहे हैं, कि हम शांती नहीं चाहते हैं। शांती तो हर मुल्क कहता है कि हमें शांती चाहिए, लेकिन एक expansionist goal है चाइना का, दूसरों की जमीन हडपने का, ऐसी स्थिति में शांती कैसे हो सकती किसी भी मुल्क के साथ? यहीं कोई देश विश्तारवादी है, expansionist है और भारत के भून पर कभ्या करने के लिए कोई कोशिस करता है तो भारत के अंदर वह ताकत है, भारत के अंदर वह कूबत है कि किसी भी सुरत में अपनी जमीन को कुछी दूसरे देश के हाँप में ने जाने देगा, चाहे दुनि जो कहते हैं कि चाइना को मुकाबला हम बिल्कुल नहीं कर सकते, ना हमारे पास financial capabilities है, ना हमारे पास defense की capacity है, हम तुलना भी नहीं कर सकते, लड़ाई करने की बात अलग है. अब ऐसे experts के अपने अपने बिशार हो सकते हैं, अपनी अपनी opinion उनकी हो सकती है, लेकिन इतनी बात मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि हमारे भारत के सेना के जमानों ने जिस सायम, शौर्य और पराक्रम का परिशरिया है, उससे हम भारतवासियों को अपनी सेना के उपर न लॉंग टर्म पॉलिसी जो रही हैं, हमने कभी defense को एक optimum level पर हम कभी नहीं ला पाएं, साल हो साल, क्योंकि हमारे में, हमें military power नहीं रहे हैं, हमें soft power रहे हैं, हमें democracy हैं, एक developing power है, non-expansionist है, इसकी वज़े से national security, defense, ये सब second priority list पे आ जाता था. जो कि आवजादी हासिल होने के बाद जितनी भी सरकारे रही हैं, चाहे किसी भी राइनिटिक पार्टी की सरकार रही हो, security को सवाल को लेकर मैं किसी के ऊपर कोई सवाल या निसान नहीं लगाना शाहता है, हाँ, इतनी बात मैं दावे के साथ कह सकता हूं, कि जब से प्रध प्रधिक ताकत और सुबिधा अपनी डिफेंस फोर्सेस को मोहिया करा सकते हैं, वह हम कराने के अपनी तरब तरब से कोशिस कर रहे हैं. तो क्या ये सही है कि सेक्यूरिटी फोर्सेस को एक ब्लैंक चेक दिया गया है, एक ओके दिया गया है कि आपको जो कदम उठाना पड़े सेक्यूरिटी के लिए आप उठा सकते हैं? नहीं हमें अपने सेना के उपर पुरा विश्वास है, कि जहां सयम की आवश्यक्ता होती है, वह सयम का परिशे देते हैं, जहां शौर की आवश्यक्ता होती है, शौर और पराक्रम का भी परिशे देते हैं, इनके उपर पूरा हम सब को विश्वास है. इसलिए किसी का हाथ बातने का प्रस्न ही नहीं क्या हूत है और यहumbles कुछ भी बाते मैं बोल ला हूं यह म समझेगा कि के बिभल को बेखन canción के लिए ब़ोगा जो कुछ भी बाते बोलना हूं तम भी बूल कूल डिल की गहरायों से बख्रय secondo आप गए थे वहां पर आप लदाग में गया था और वहां मैंने सेना के जवानों से भी वादचीत कि आपको उस वक्त कैसा लगा जब आप जानते थे कि वहां पर हमारे सैनिक जो है वो देवर टेकन अबैक देवर टेकन बाइस अपर जो गलवान में हुआ उससे दुख वहां जरूर लेकिन उस वक्त जवानों का जो हौसला है वो बढ़ाने की जिम्मेदारी अपकी थी खुदे ऑने की जवानों पर हुवादी नहीं था जब्माग गया था हमारी हो जवानों का हौशला बुलंद था और वही मैं कहता हूँ कुर्णीक कारण होते हैं और सेक्य लेकिन मैं इतना कहना चाहता हूं कि हमारे सेना के जवानों का हुसला बुलंद था और आज भी है। क्योंकि मैं दावे के साथ कहता हूं कि जिस सौर और पराक्रम का परिशे इतवार मारी सेना ने दिया है, उसकी जितने भी तारीफ की जाएगे। अभी चाइना जो है प्री एपरिल 2020 पुजिशन से पीछे अटने को तयार नहीं है, कोई इंडिकेशन भी नहीं है कि वो हटेंगे। तो ऐसे में सर्दियों के वक्त क्या आप समझते हैं कि गलवान जैसा इंसिडेंट फिर से हो सकता है। देखिए इतना ही देशवाशियों को कहना जैता हूं की, हमयरे देश की सेना रहुताुद आम का मस्तक नहीं जुकने देगी। यहां पर भी ट्रांस्ग्रेशन के थ्रेट्स हो सकते हैं इंटरनेशनल एक्सपर्ट सैटलाइट के जरिये डेटा एनलेसिस करके वो देख चुके हैं कि वहां पर एर स्ट्रिप्स बन रहे हैं चाइना के वहां पर रोड डिप्लॉयमेंट है वहां पर फोर्स जा रही है क्या हमारे फोर्स वहां पर उसी नंबर के साथ और उसी मतब वैसे ही सक्षम है to protect our borders भारत और चीन के बीच बाउन्डरी को लेकर परसेफ्टनल डिफरेंसेश लब्बे समयते रहे हैं अच्छा रहा होता कि यह डिफरेंसेश समाप्त हो गए होते ताकि जिस प्रकार के हालात पैदा हो रहे हैं इस प्रकार के हालात पैदा ही नहीं होत कि तरफ infrastructure development जितना maximum हो सकता है वह पहले से जो है करता चला रहा है लेकिन भारत भी सीमा पर रहने वाले अपने नागरिकों की चुपधा के लिए सीमा पर पैट्रोलिंग करने वाले अथ्वा सीमा की स्रक्षा करने वाले अपने जवानों के लिए भी इधर बहुत तेजी के साथ infrastructure development किया है हम किसी देश पर आक्रमण करने के लिए infrastructure development नहीं कर रहा है इस सोच के साथ नहीं है लेकिन एदी पैट्रोलिंग करने हमारा जवान जाता है तो उसकी सुविधा काम को ध्यान देना पड़ेगा और साथी साथ सीमा पर रहने वाले जो हमारे नागरिक हैं उनक आपने कहा था कि पाकिस्तान और चाइना जो है एक मिशन मोड पर काम कर रहे हैं बॉर्डर बांडरी को उनके डिस्प्यूट्स को जिंदा रखने के लिए तो क्या समझते हैं कि 2020 में जो हुआ वो एक इन दोनों मुलकों की मिली भगत थी मतलब एक तरफा अटैक नहीं था चाइना से इनकी मिली भगत थी जुगलबंदी थी क्या आप समझते हैं यह हो सकता है मैं इस समझ में कुछ प्रीम्ट नहीं करना शाहता है और हमारी आख तो सच मुच बिलकुल शिका जाए न हमारी नजर तो बस शीरिया की एक आख पर होती है जो हम को छेड़ेगा तो हम उसे छोड़ेंगे नहीं बस शाहे जो भी हो वैसे हमारी कोशिश यही होती है कम सभी के साथ अपने अच्छे रिष्टे बना कर रखें टू फ्रंट वार के बारे में तो कई अर्से से बात चल रही है कि यह टू फ्रंट वार हो रहा है होनी की बात अलग है यह टू फ्रंट वार हो रहा है बले ही अटैक ना हो लेकिन हर किसम से आप FATF में देख लीजिए यूएन में देख लीजिए किसी तरह से देख लीजि तब से ही बराबर कुछ नकुछ नाफाक हरकते हैं सीमा पर उसके दोरह की जाती रहती है और सीज़ वायलेशन का यहां तक सवाल है 200, 2500, 300, 400 बार बराबर वो सीज़ वायलेशन कभी कभी महीनों में ही करता रहता है सिलसला जारी रहता है लगनामारे सेना के जवान बराबर उसको मुटोड़ जवाब देते रहते हैं और भारत के जवानों ने यह सिद्ध करके दिखा दिया है कि केवल इस पार से ही नहीं आतंखवाद का सफाय करने के लिए उस पार भी जाकर आतंखवादी ठीकानों पर हमले करने की ज़ूरत रक्षा मंत्री जी एक तरफ होता है कन्वेंशनल वार एक तरफ होता है साइव और एक तरफ होता है हाइब्रिड वार हाइब्रिड वार में कई किसम के टेक्नीक्स अपनाये जाते हैं जी और चाइना जो है अभी हाल ही में अमेरिका ने दिखाए कि कैसे हाइब्रिड वार उनके खिलाफ चाइना ने किया था बतलब चाइना के कुछ उनकी जो मेन पार्टी है पार्टी के लोग जो है वो ठिंक टैंक्स में में बैठे हैं इसके अंदर तो आई होगी जो आप शेर नहीं कर सकते हैं, लेकिन क्या ये सही है कि चाइना भारत में भी ऐसे कोशिश कर चुका है, करने वाला है? वैसे दुनिया की यतनी भी डवलपिंग और डवलप्ड कंट्री हैं, साइबर वार, हाइब्रिड वार, इन सब सारे शुनावतियों को अच्छी तरह समझती हैं और उससे अपने डेश को बचाने के लिए, अथ्वा इस चैलेंज का मकाबला करने के लिए वो अपनी ब्योस् ब्रदेश नहीं है, भारत ताक्ष व्रदेश है, भारत को भी इन चैलेंज को मीट आउट करने के लिए जो कुछ भी करना चाहिए, वो सब भारत कर रहा है, मैं दुनिया के अन्य किसी डेश का नाम नहीं लेना चाहता कि, कौन अमेरिका के साथ कर रहा है, कौन रूस के नहीं करना चाहता। भारत को अपनी सिरक्षा के लिए, चाहे वो साइबर वार हो, चाहे वो हाइब्रिड वार हो, इन सब सारे चैलेंजेस के खिलाफ यो कुछ भी करना चाहिए, भारत तो कर रहा है, और आगे और जो रवट पड़ेगी तो भारत और करेगा। मैं इसलिए पूछ रही कि क्योंकि बहुत अर्से से लोग कहते हैं कि इंडिया सफ्ट स्टेट, कि इंडिया समझता है कि वो शांती चाहता है, इसलिए उसके खिलाफ कोई ऐसे अटैक्स होंगे नहीं, पाकिस्तान के इलावा और कोई करेगा नहीं, ये सॉफ्ट स्टेट टै स्वाभिमान पर कभी चोट नहीं वर्राज करते हैं, साफ्ट होने का मतलब ये नहीं होता है कि कोई हमारे उपर चोट करें, हमारे स्वाहिमान पर चोट पहुँचाने की कोछिस करें, और हम चुपी साथ को हाथ बात कर बैठे रहें, ऐसा भारत नहीं रहा है, भारत किसी यही सूरत में अपने स्वाभिमान के साथ सम्झा होता नहीं कर सकता है। और मैं पर विश्वास के साथ द्रणता के साथ यह बात मैं कहना चाहता हूं। चाहिए उसके लिए कितनी भी वड़ी कीमत हमें क्यों चुकानी पड़े। कि इस किसम के वार में जो दुश्मन है वो वर्दी पहन के नहीं आता। इसलिए उसका उसकी पहचान करना मुश्किल है। और पहचान करना मुश्किल है नामुम्किन नहीं है। मुझे लगता है बहुत पुराने भारत किया बात करते हैं अब इस सब तारी शैलेंजेज का भी मुकाबला करने की तैरी भारत की है अब भारत अपनी ताकत को और भी इस सब सारे शुनुतियों का पकाबला करने के और अधिक ताकत बढ़ा रहा है है भी हमारी ताकत इसमें ऐसा नहीं मानना चाहिए कि हम इस मावले में बहुत पीछे है नाशनल सेक्योरिटी जो है हमेशा भारत में एक गवर्मन्ट रोल या गवर्मन्ट ड्यूटी माना जाता था इसको एक नागरिक को जोड़ना नागरिक को जोड़ना कि नैशनल सेक्योरिटी जो है वो हर नागरिक के लिए एक डूटी है यह कहने में यह मैसेज देने में आपकी सरकार थोड़ी बहुत काम्याब रही है पिछले छे साल में किया एक सोची सम्झी, एक प्लान था, एक सोचा समझा प्लान था या फिर आपके पार्टी में आपके मेने आरसेस बैग्राउंड या जो भी है नैशनल सेक्युरिटी जो है इट्स इन यौन नसर यह सही है था शेक्यू शेक्यूरिटी के बारे में जो भी बन सका है, सबने अपनी तर्फ से करने की कोशिश की है, मैं किसी को देमाइदार ने इठारना चाहता है। नेस्तत से क्योटी के सवाल पर मेरा मानना है कि कहीं पर भी डिफरेंस आप उपीनिन नहीं होनी चाहिए। आरोप और प्रत्यारोप पा दौर भी किसी भी सूरत में नहीं चलना चाहिए। जब रास्ती सुरक्षा और रास्ती स्वाहिवान का प्रस्ण खड़ा हो, तो सारे रेश को, सारे भेड़भावों को भूलकर एक जुठ होकर एक साथ खड़ा होना चाहिए। जितना बन सका पिशली सरकारों ने किया और आज पिशले साथ़े श्य वरसों में मोणी जी के नतर्तुमें हमारी सरकार भी काम कर रही है। और रास्ती इस्वाहिमान की प्रखर और प्रबलभावना भारत वाश्यों के इंदर बहुत पहले से रही है। प्राचीन इतिहास के पन्नों को पलट कर देखे जिस रहे हाँ जहां आप कहते हैं कि there should be unanimity सभी political parties लेकिन राहूल गांधी Congress party कह रही थी कि 2019 में चाइना ने देखा कि BJP जो है या भारत अंदुरूनी मसलों को लेकर इतनी इतने उल्जन में पढ़ गई थी चाहे CA हो, Article 370 हो, Triple Talaak का हो, India was in a state of bubble और उस में उन्होंने चाइना ने एक विंडो देखा और हमला कर देखा दिया, क्या ये सही है, तो इसमें आप देख लीजे कि Congress party के जाए अब उन्होंने क्या सोचा, क्या समझा, और इस डेज की परिस्टियों का मुल्यांकन की साधार पर किया या तो मैं नहीं कह सकता हूँ, लेकिन मैं समाता हूँ कि 2014 के बाद शाहे जितन भी बड़ी चुनोत की आई हो, हमारे प्रधान मंत्री ने जिस हिम्मत के साथ, और जिस सयम के साथ, जिस सूजबूच के साथ काम किया है, और उसमें काम्याबी हासिल किया है, उसकी यतनी भी प्रसंदा की जाए वक्तम है, भारत कभी परिशान नहीं रहा ही, तर 2014 से लेकर आज तक 2020 समाप्त हो किसी चैलिंजिज को लेकर परिशान हुए हूं, इस इस्तिती में तो अपनी प्रधान मंत्री को हमने देखा है ना, उनकी प्रधान मंत्री के नेतरत में काम करने वाली सरकार को पाया है, कभी हम लोग किसी शुनवती को लेकर बिलकुल सयम नहीं खोया है. मैं किसान आंदोलन पे आती हूँ आप आप जानते हैं इस इशू को आपने बहुत करीब से देखा है जो आग्रिकाल्चर पॉलिसी है इस मुल्की आपके टेन्योर के दौरान आपने किसान चैनल शुरू किया था किसान बहुत आप प्राइसिंग के ऊपर भी आपने रेट आप इंट्रेस्ट पी उस समय आज रिहारी बाट पर इस चैनल रोट किया था पहले जहां 14-18% किसानों को अपने कर्ज पर ये इंट्रेस्ट देना पड़ता था तो उसमें बाच्ची थूइटी तो उसमें 8% पहली के बॉर्डर पर हैं, उनकी डिमांड्स कई सारे हैं, पहली डिमांड तो ये है कि आप ये कानून हटा दें, उन्हें काले कानून कहते हैं, हटा दें, इतने सारे हजारों किसान वहां पर हैं, आपकी सरकार ने कई टॉक्स किया, कई राउंड ओफ टॉक्स किया, उन्हें न लोग इंसेंसिटिव हैं। उनके हितों को ध्यान में रखकर बनाए गए और बराबर जब से बोदी जी ने प्रधानमंतरी की रूप में जब्मेदारी समय लिए है। क्योंकि मैं कैबिनेट का एक सिनियर मेंबर होने के नाते में कहा रहा हूं कि उनके साथ बराबर हर मुद्दों पर माचीत करने का मुझे आऊसर भी मिला है। मैंने देखा है कि किसानों को लेकर बराबर मुझे अपनी चिंतावियत की है। और प्रारंब से ही। और 2014 क्या, 2014 के पहले जो हम लोग कैमपेञ के लिए जाते थे निए उस समय भी इस देश कीакиorn की हालत जब तक बदल सकते है। भारत को अजो धनवान भारत बनाना है तो भारत की किसानों को भी धनवान हमको बनाना होगा, यानि उनकी आमदनी को बढ़ाना होगा. यह हमारे प्रद्धान Tenina की सोच रही है और प्रारमब से उनके दमेरा यह कोशिस यहा रही है. अब इसे minimum support price का जहां तक सवाल है, आप पिछली सरकारों ने भी minimum support price परस बढ़ाई है, कभी नहीं बढ़ाई है लेकिन आप देखिये उस ratio में हमारे प्रजारों मैंतरी ने कितनी होगा है, मिनमम सपोर्ट प्राइस पर जितनी पर्चे पहले होती थी और अब कितनी हो रही है कितने सारे आइटम्स की हो रही है आखड़े उठाकर देखेंगे तो पूरी तर से बात साफ हो जाएगे पर MSP को लेकर आप स्टेटमेंट आप उसमें पॉलिसी में लाते क्यों नहीं है ल आखले ऐसा था ही नहीं व्योस्था चली आ रही थी और आज भी प्रधानमंत्री कह रहे हैं हम सब सारे लोग बोल रहे हैं हम अपने ऐसे बचन से मुकर कैसे जाएंगे लोक तंत्र में जो अपनी बचन से मुकर जाता है उसे तो अच्छी तरह की अच्छी सजा यह जंता देख सकती है लोगतांतरी विए उस्थाव में जैरिकार उसे प्राप्त है जो हम कह रहे हैं उस वच्छन को पूरा करेंगे और आगे बढ़कर पूरा करेंगे और तीनों कानुनों के माध्धम से यह पूरी कोशिश की गई है कि किसानों की आमदनी दो गुना धाई गुना तीन गुना जितनी अधिक से अधिक हो सके बढ़े हां जैसा मैंने पहले कहा कि किसान धरने पर बैठे हैं सच मुश हम जैसे लोगों को भी वेजना है अब उत्त मंतरी जिफ था तो उस समय भी बड़ी हुजूम टीक है इस ताहब के साथ भी हमारे पास लखनो में गये हुए तब आज वह हम चाहते हैं कि समाधन निकले कि विर्षय के सागत की उन्याज दूरर ह het कि मैंने कि यह सब तर छे लोग भैठे हैं कर्टी को यह दिकारी बाद्शित चल रएगे इंधी lasts बहुत होनी चाहिए तरकों के साथ और जहां पर यह लगेगा कि किसानों के हितों के प्रतिकूल है उसके खिलाफ है जो ही आवश्यक होगा हमारी सरकार करेगी मैं यकीन दिलाना चाहता हूं जैसा मैं प्रधान मंद्री के मंसा को जानता हूं किसानों के हितों के ओपर हम किसी किसान अड़ गए हैं कि अब या तो हटेगा ये कानून या मतलब जब तक हटेगा नहीं हम नहीं हटेंगे या बादशित हो रही है और मैं समझता हूं कि कुछ न कुछ समाधान उतका निकलेगा यह मेरा विश्वास भरोशा है और मैं हाथ जोड़ कर पर किसान भाईयों से भी नमबर अंडोर्ड करना चाहता हूं किस बिल को मैंने भी स्वैम देखा है कि कृसी मंत्री भी रह चुका हूं और कृसी जगत की बहुत सारी समस्याओं से मैं अच्छी तरह वाकिब भी हूं इसलिए मैं कह सकता हूं कि यह किसानों के हिट में है एक बार कमसक्षब दो स इ Ohioे कि अबाद आपके साथ बैठने को हम दोग्ड़ तयार है बैटिए आफ यहां-जहां कहेंगे आवश्यक संसोधन करन मैं के लिए हमारी सरकार तयार है और आज भी हमारे किसानभाई बैठें किसी एक्सपोर्ट को बैठाना चाहते हैं एक्सपोर्ट को बैठा लें सरकार के साथ बाच्छीत हो और बाच्छीत के द्वारा यह निकलता है कि नहीं इन कानूनें को फलाक्लाज में संसोधन करने की आवश्यक्ता है तो उसके लिए भी हमारी सरकार तेयर है हम पूरी सरसे फ्लेक्सिबुल है हम क्यों सरकार के लिए सरकार नहीं चला रहे है हम दे जो हमारे देश की जनता के हीतों के प्रतकूल हो, उसका खिलाफ हो, ऐसा काम कभी कभी नहीं कर सकते हैं. आप हमदर्दी, आप समवेदन शीलता के बारे में कह रहे हैं, लेकिन आपकी पार्टी के ही कुछ लोग किसानों को लेबल दे रहे हैं, नकसल कह रहे हैं, खालिस्तानी कह रहे हैं, क्या आप… और हर समय भार्त के किसानों के पर तस अमरत सिर्ज घुका हुआ है, उनके सامने, उनके सम्मान में, वह हमारे अन्न गाता है, और जब भी आर्थिक संकत का दौर इस डेष्ट में आया है, ते डेष्ट की अर्थ विबस्टा को समालने का काम इस देष्टी किसी ने की आए है लेकिन एकुनामिक रिसस्टन का दौर आर्थिक मंदी का दौरा है उसमें भी आप अर्थसास्थियों से बाचीत करिए वह इसी बात की जांकारिया आपको देंगे तो सच्विश हमारे देश के अर्थ व्योस्था की ताकत है हमरा किसान क्रिशी यह रीड है राश्वी स्वाहिवान की रक्षा के लिए सिख्भाईयों ने जितना बड़ा वलेजान दिया है उसे भारत को भी भूल नहीं सकता है कभी नहीं बूल सकता और भारत की संस्कृत के रक्षा करने ने हमारे सिक भी बढ़ा कांटिबुशन है तो इसमें और भ्सरेव भारत की स्वाहिवान की स्र restaurant के लिए भारत की संस्कृत की स्रक्षा के लिए जो उनका योगता है पहले बी था आज भी है और कल भी रहेगा किसानों के हस्ताक्षर लेके वो राष्टपती तक पहुंच गए हैं तो अब ऐसे लग रहा है जैसे कि ये एक सिर्फ एक किसानों के हिद की बात नहीं है अब ये एक राजनेतिक बैटल बन लिया है कमस्कम इतना तो मैं जिक कह सकता हूं कि राहुलिये आउयूमें तो मुझसे चोटे हैं लेकिन किर्शी के बारे में उनसे मैं ज्यादा जानता हूं क्योंकि किसान मा की कोक से ही पैदा हुआ हूं इसलिए जिस मा की कोक से पैदा हुआ हूँ और जिस वर्ग में पैदा हुआ ह किसान का वेटा हों तो कम सक्किसानों के हितों के प्रत्कूल हम लोग कोई काम नहीं कर सकते हैं. मारे प्रधानमंत्री मोधी जी भी गरीब मा की कोक से पैदा हुए है. बस यतना ही कहना चाहँगा इससे ज्यादा कुछ कहने की जोड़त नहीं है. तो आप समझते हैं कि आपकी पार्टी जो है वो ज्यादा जमीन से जुड़ी हुई है as compared. अब जो भी आप परत निकालना चाहें इसका निकालना है, लेकिन देश के किसानों के लिए, गरीबों के लिए हम पूरी तरसे संबेद अंशील है. उनका कश्ट हमारा कश्ट है, उनकी पीड़ा हमारी पीड़ा है। लेकिन हाँ, इतना मैं कह सकता हूँ कि इस ऐक्र को लेकर कुछ ताक्तों के दोरा एक गलस फ़हमी हमारे किसानभाईयों के अंदर पैदा करने की कोशिश की गई है। हमारी यह कोशिस है कि हम उस गल्स वहमी को दूर करें हमने भी बहुत सारे किसानभाईयों से बादशित किये और मैं पुनह है विनम्रतापुर वखांट जोड़कर कहना चाहता हूं अपने किसानभाईयों से कि आप सरकार के प्रतिप़िशों के साथ बैठ रहें बैठिये तरक वी तरक करिए क्लाजवाई डिस्क्रस करिए हाना मैं है मैं जई बदा हूं कि बाचीत नहीं की जानी चाहिए तरकों के अधृर पर बाचीत की जानीं चाहिए औरेदी सचमुच सरकार को लगेगा कि हमें इस कलाज में संसोधन करने की ज़रूरत है तो सरकार को संसोधन करने को तयार रहे है। पंजाब में जो कम्यूनिकेशन टावर्स हैं उन पर उनकी जो पावर सप्लाई है उनको काट दिया गया है। नहीं होना चाहिए। मैं समझता हूँ कि इस पर हमारे पंजाब के इस किसानभाईयों को विशायर करना चाहिए। कि यदि किसी के दौरा यह तोड़-फूड की जा रही है तोड़-फूड का सिल्सिला बंद होना चाहिए। आप ये भी जानते हैं कि internationally इसकी criticism हुई है और Justin Trudeau जो है जो Canada के प्रधानमंतरी है उन्होंने भी comment पास किया था को we जबने का जने कर चाहूंगा कि भारत के आंतरिक मामलों में बोलना बंक्रैं कि भारत को किसी को तक चा BLACKृत भारत ऐसा वैसा देश नहीं है, जो चाह है वो बोल दे। हफ़ता दस दिन भी नहीं हुआ था इस एजिटेशन को लेकर कि कैनडा हो जाए या यॉरप हो जाए वहां पर डेमेंस्टेशन शुरू हो गई थी। तो इसे अगर हम यह मान के चलें कि सिर्फ यह किसानों का मसला है, इसमें है, इसमें एक इंटरनाशनल कंस्पिरसी भी है, आप चाहें इसे एक शैडो कंस्पिरसी भी है। इसलिए मैं बार बार विनमरतापुर्वक अपने किसान भाईयों से सम्मान व्यक्त करते हुए कहना शारता हूँ, कि आप बैठिये तीनों बिलों को लेकर, क्लाज भाई क्लाज डिस्कुसन करिए, आपको कहीं लगता हो और बड़े अगरिकल्टरल एक्सपर्ट्स को साथ बैठाने की उनको भी बैठाई है, सरकार आपके साथ बातशीत करने को तैयार है, हम किसान भाईयों के हितों के खिलाफ कोई कदम नहीं उठा सकते हैं, यह भरोसा करें हैं वो, किसान अंदोलन में भी अंबानी अडानी इनका नाम बार बार आता है, जो नारे लगाये जात हैं, तो वहाँ पर भी यह कहा जाता है कि यह जो कानून है, यह इसलिए लाया जा रहा है क्योंकि प्रधानमंत्री के कुछ खास दोस्त या बीजेपी के जो खास हैं इंडस्टिलिस उनके लिए है यह कानून, जो वीस वर्स तक इस देश में मुख्यमंत्री के रूप में काम किया हो, बराबर जिस व्यक्तिके को इस देश की जनता ने अपना सवर्थन और प्यार दिया हो, उसके उपर इस प्रकार के जो बेवुनियाद निराधार आरोप चस्पा करने की कोशिस की जाती है, क्या इसका कोई योचित है, यही रहा होता लगातार वीस वर्सों तक लगातार हो एक श् acid के 14 वर्सों तक मुख्क मंतली 6 वर्सों तक प्रजंमन्तरी इस देश की, वह बने रहते हैं, बिगे जनता उनको यहतिकार देती है, यहां तक प्रजंमन्तरी का प्रशनritos है का जोए प्रतान मंतरी के बारे में अब शब्दों का प्रियोग नहीं किया जाना च़िए प्रतान मंद्री ते में कोले व्यक्ति नहीं सँस्था होता है आज तक अपने राजनी कि ईवणने, शाइए बच्पन में कहीं कि कंको फूल हो यह तो मैं नहीं कह सकता हूँ अब जब से हमारी समझ बनी है राइनीट के बारे में तब से अपने किसी पूर्व प्रधान मंतरी के बारे में भी मैंने कोई डर्गेटरी रिमार्क अपमान जनक सब्द कभी मैंने नहीं का है लेकिन प्रधान मंत्री के बारे में यह तरगे की नारेवाजी की जा रही है मर जा मर जा यह नारेवाजी होगी मैं इसमानता हूँ ऐसे जो नारे लगाता है उसको मैं किसान नहीं मानता हूँ और मैं सच बता हूँ रात को किसी टेलिविजन पर जब मैंने इसे देखा तो मैं आहत हुआ इससे प्रधान मंत्री व्यक्ति नहीं है संस्था है लोक तंत्र को मजबूत बना कर रखना है तो इस देश की संस्थाओं को राश्पती हो प्रधान मंत्री हो इस सब्स्थाइं है इनकी प्रधिष्ठा और गरिमा को बना कर रखना के वल सत्ताधारी दल की हिविजम मेलाजी नहीं बनती है पीपक्षो चाह कोई भी हो सब्स्यमेलाजी बनती है ईक हमारे पार्टी में यह ड्कर conpiej किसी भी रिमार कर दिया की उसकी यहां चसाने करना चाहता है है लेकिन तुरंत मैंने उसे स्ञेंकिया तो किस्छू फैखा प्रधान मंत्री के बारताक्त ड्क Duckpur महनम सिंग है फाछ नहीं हैं हमारे दर्जश के प्रधान внутrally है इवले उनके खिलाफ किसी डेरोगेटरी रिमार का अपमान जनक किसी सब्द का प्रियोग नहीं किया जाना चाहिए उस समय भी मैंने कहा था और आज तक मुझे याद नहीं है कि अपने चाहे कांग्रेस का प्रधान मंत्री रहा हो या मैं रदेव गोड़ा जी रहे हूं दर्शिम्मा राव जी रहा हो किसी के बारे में अपमान जनक सब्द मैंने कभी प्रियोग किया हो किसी को हमने कहा हो कि मर इस प्रकार की नारेबाजी करने वाले लोगों को कृपियावज दूर रखे हैं संस्थाएं कमजोररी होने लगती है शूसंस जब कमजोर होते हैं लोग तंत्र कमजोर होता है तो आपको लगता है कि विपक्ष से किसी को उठ खड़ा होना चाहिए था कहना चाहिए था कि एससे नारेबाजी नहीं होनी चाहिए कि एसार्थूलन में बिपक्षफनला कभ्यतर जड़ दैजे मैं Намें विपक्ष को उपदेश नहीं देना शाहता है करना हम से वह उठीष इंप एक्षा भी रखते हैं सवाजडार लोग है अम इसमस्दू सामजदार हैं में इस हैं स् मेरे घटनाएं मेरे जीवन की हैं जिसका मैं खुलासा करूंगा अपलगेगा किस तरीके से मैंने उनका सब्मान किया है कभी कभी पार्टी के हितों के विरुद्ध जाकर भी किया है मर्यादाओं को तोड़ कर यह राजनीट करने का मेरे जीवन में कोई अर्थ नहीं है इसमें अपने जीवन की सार्थक्ता मैं नहीं मानता हूं जब तक राजनीट करूंगा कोशिश यही करूंगा कि मर्यादाओं किसी भी सुरत में तूटने नहीं पाएं हाली में जमू कश्मीर में इलेक्शन हुए थे और वहां पर पीडीपी और एंसी का कहना है कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं था तो आपके क्या विचार है इस बार में लेवल प्लेइंग फिल्ड क्यों नहीं थी सारे लोग आजाद थे ऐसा नहीं था कि कोई नजर्वन था सबको भूमने ठहलने किया जादी थी लेकिन जो चुनाव परिणाम आये हैं कास्मीर के इसवार अफ्थानी निकायों के जो ग्राम पंचायतों के उसे अस्पस्ट हो पारूख अबुल्ला का भी कहना है और फिर आगे जाके महराश्रा में या तमिलनाडू में पश्चिम बंगाल में सब चीफ मिनिस्टर्स हो या पार्टी के जो प्रवक्ता हैं वो कहते हैं कि बीजेपी जो है वो इदायरों को इस्तमाल कर रही है इस अ पॉलिटिकल टूल हो यहां ऑंगास हो हर रहे हूं डूब रहे हो तब तो victimization की डरूर्ट पढ़ती है हम देखना लगातार हर राज्यों में हमको भी प्राप्त होती ही जा रही है चाहिए वह वोगववा हो चाहिए उत्रप्रदेश का बाई अलेक्शन हो मंधर प्रदेश का बाई एलेक्शन हैं आपने फारूब अब्लाभ पर किया है मम्ता जी कह रही है कि वहां पर हो रहा है वेस्पेंगौल में हो रहा है तेलंगाना में किस पर किया है सब का कहना है कि इलेक्शन जब आते हैं तो ED का इस्तमाल होता है, CBI का इस्तमाल होता है, उस राज में उन पॉलिटिकल पार्टी पर प्रेशर डाना है। जब आ एलक्षन से लोक सभा हो गया, किसके खिलाब कारवाई हुए थी, किसके खिलाब ADCBI कारवाई हुए थी, देश की जनता ने फिर भी मोदी जी को यह परदस्त मैंडेट दिया कि नहीं दिया, तो अपनी कमजोरी छिपाने के लिए ऐसा बारुप, बेवनियादारुप तो इधारे सारे इंडिपेंडेंट हैं और इन पर कोई political pressure नहीं है, नहीं कोई सवाल है, इनका राजनीटिक दुर्पयोग करने का प्रशन नहीं नहीं खड़ा होता, क्योंकि यही आरोप है, सारे political parties यही आरोप लगा रहे हैं, कि बीजेपी जो है, प्रेशर डालती है, CBI हो या enforcement direct rate हो, अब है, हो सकता है किसी के खिलाब कोई कारवाई करती हो, तो यह सब एजन्सियां, कुछ ना कुछ तो बोलना चाहिए, साइड इसले कहते होंगे, बीजेपी को target करते होंगे, बीजेपी के कहने पर हो रहा है, और जो बीजेपी के दोस्त हैं, या फिर जो बी industrialist हों, उनके लिए एक soft spot होता है, उनके खिलाब कोई ED cases नहीं होती. तो मुझे ध्यान इसके बारे में सोचना पड़ेगा कि ऐसा नहीं, जरूर जिनके खिलाब जहां कानून की आवश्यक्ता पड़ेगी, वो कानून अपना काम करेगा, उससे सरकार को जोड़ कर देखना, तो पुलिटिकल वेंडाथा के तहद तो कुछ किया जाता हो. सर आप यूपी के संसद हैं, इसलिए मैं उत्तरप्रदेश को लेकर एक सवाल पूछूँगी, कि वहाँ पर जो ये अंटी कन्वर्जन लौ आया है, उसे जब जिहाद लौ भी कहते हैं, वहाँ बहुत से लोग कहते हैं कि ये जो लौ है उसे मिस्यूस किया जा रहा है, जो इस लौ के तहट उसे और भी subjugate किया जाएगा, अलग किया जाएगा, लड़के को जेल में डाल देंगे, ये सब को पता था कि ये होने वाला है, इसके बावजूद उत्तरप्रदेश से शुरू हो के बहुत से राजियों में ये एंटी कन्वर्जन लौ को मिस्यूस होने क डर है? ने, हमारा तो ये कहना एकि कन्वर्जन होना ही क्यों चाहिए. पर ये तो सम्वविधान में है… मैं देखता हूँ कि कहीं कहीं तो सामोहिक धर्ण परिवर्तन का सिलसिला चलाए जा रहा है देश में यह सिलसिला बंद होना चाहिए यह रुकना चाहिए पर जहां तक मुस्लिम समाज का प्रस्टन है, मुस्लिम समाज के अंदर यहां तक मेरी जानकारी है, हो सकता है कि उसमें कहीं पर कोई कमी हो, कि साथ दूसरे धर्म के लोगों से मुस्लिम समाज के लोग साधी नहीं कर सकते, तो साधी करने के लिए कनवर्जन कराना, मैं समझत करना चाहिए हैं जहां पर लड़की कनवर्ट नहीं करना चाहती और हो भी नहीं रहा है कि आपने बहुत सारे मामलों को देखा होगा कि फॉर्सफुली जबरन लालच देकर भी धर्म परवर्तन कराया जाता है ऐसे भी मामले आया है जब ऐसे इसके इस दोनों को त्वाभाव बनाया है इन सारी चीजियों को ध्यान कर रखकर बनाया है जब ऐसे केसे आते हैं सर तो फिर वो जो इमेज होता है बीजेपी गवर्मन का कि एक जबरन हिंदुत्व पालिसी जो है एक हिंदु धर्म को आगे बढ़ा कर दूसरे दर्मों को नीचा दिखाना ये एक पालिसी कोई मैटर है समझा जाता है कहीं नहीं मैं तहीं मानता हूंगा जो सच्चा हिंदु होगा वज्या टिपंथ अत्वा मजहब के आधार पर कोई भेद भाव नहीं करेगा कभी नहीं करेगा क्योंकि हमारे धर्म साफ्तर भी इस बात की इजाज़त नहीं देते कि जाति पंथ वा मजहब के आधार पर कोई भेद भाव किया जाए कि क्योंकि दुनिया का इकलाउता देश ये भारत है जिसने भारत की सीमा में रहने वाले लोगों को ही नहीं बलकि पूरे विश्व की धरा पर रहने वाले लोगों को अपने परिवार का सदस्य बानते दुनिया के किसी एक देश नहीं किया है तो भारत पर रहा पर जाति नहीं करके जाठ आधरमार है कि अर्मच्छुडए है बालं गधवार जथिखे googолет में आप पोईक्सी नहीं पूरे होने आप ABVP में जब आए थे तो जो विश अब बीवीप में तो पंदर साल की उमर थे स्टुडेंट लीडर बनके जब आए थे तो करी 77 में पहली बार मरी उमर 26 साल की तब MLA हुआ था उसके पहले डेट साल में येल में था तो आप जब पॉलिटिक्स में आए तो जब यूथ लीडर थे बीजेपी में RSS background के साथ आपके कुछ ambitions थे goals थे उस वक्त का युवा और 2020 का जो युवा है आप क्या देखते हैं कि राजनीती में क्या फरक आया है पहले कर दूकि मैं सबसे पहले सबसे जब सत्राः मोले्न चारो पर अचौनीत औरूब हिंवा क्र ना तर्फिमेर के रूप करना कि यह मुझे तो कभी नहीं सिखाया है जो एकने तो इसे लिए आप ने देखा चार शारवार केमिट मंत्री की रूप में से मैजारी निभाई है, तो कहीं पर हमारा कोई भी एक्षान ऐसा नहीं रहा है, कोई यह कह सकता हो कि राजिनाश सिंग ने हिंदू बुस्लिम मवशाई इस आधार पर कोई कि डिस्क्रिमिनेशन किया हो, कोई भेद भाव किया हो, ऐसा कभी नहीं रहा है, और मैं यह कहना चाहता हूं कि जिस RSS की बात है, मैं RSS के बारे में भी कह सकता हूं, इस आधार पर नहीं सोचता है, कुछ चीजों को लेकर गलत स्वहमिया जुरूर पैड़ा हो जाती है, तो विएक उस वक्त कsa Yuga क्या चाहता था भारत से, और आज के उस समय जो हम लोग काम कर लें तो हम ठोभी सोचते भी नहीं थे, कि हमारी पार्टी कभी भारती जनसंग भारती जनतापार्टी कभी सत्ता में आएगे इसकी तो कल्पना भी नहीं थी हमें देश की शेवा करनी है बस यही भाव योल बन के अंदर रहता है देशनल इस्परेट लोगों के अंदर बिल्डब परने की यही कोशिस हमारे राशी अगर आप नाशनल पॉलिसी बदलना चाहते हैं आप देश में कुछ करना चाहते हैं तो फिर सत्ता में आना जरूरी होता है तो यह आपको कब महसूस हुआ कि जब आप स्टेट लेवल पॉलिटिशन थे या फिर स्टूडेंट लीडर थे कब आपको लगा कि सरकार में रहने पर यह बात सही है काम करने का उसर तो मिलता ही है लेकिन मैं मानता हूं प्रफिपक्ष में रहकर भी जो अहम मुद्दे होते हैं जन सामाने के हीतों से ऐसे क्यों होता है कि जो हमारे मुल्क के ही पॉलिटिशन होते हैं वो एंबिशन दिखाना उसे वल्गारिटी माना जाता है मतलब कि कोई यह कहता नहीं कि मैं प्रधानमंत्री बनना चाहता हूं या मंत्री बनना चाहता हूं ऐसे क्यों होता है कि हमारे मुल्क में कभी नही ने, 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 देखिए जहां तक मनुष्य है, मनुष्की एक्षाएं तो बहुत सारी होती है, इसको कोई नकार नहीं सकता, ये कोई कहे का हम कुछ बनना ही नहीं चाहते ते, मैं इसे जामत नहीं हूँ, बहुत ऐसा है, रेयर कोई होगा, वितरागी, सारी चीज्यों से दूर होगा हम जिन्दगी में हम दाइद तो को हासिल करना चाहते हैं तो हां दाइद तो को हासिल करना चाहते हैं तो कुछ करने की लिए हासिल करना चाहते हैं यह ऐसे मैं एक घटना की शर्चाय हैं करना चाहूंगा 91 में, मैं 40 साल की उमर थी, मैं उत्तरप्रदेश का एजगेशन मिनिश्टर बना था, उसमें मास कापिंग, सामुहिक नकल का दौर चल ला था बड़ी तेजी के साथ, और more than 70%, 75%, 80% ऐसे रिजल्ट साथे थे, डेर साल के लिए शिक्षामंत्री बना था मैं, और उसमें मैंने है, मैं किसी को भी नकल करने की, अजवा किसी गलत रास्ते पर जाने की जाजत नवविकों को नहीं दूँगा, और anti-copping ordinance, नकल विरोधी अध्यादेश उसमें जारी किया था, उसे लागू किया था, नॉन बेलबल बनाया था अपने, सब कुछ कर डाला था, तो उसमें जा कि बस बहुत हुआ, मैं करना चाहता, मैं अब बहुत हुआ, मैं करना चाहता था, अब लोग करना चाहते हैं, तो मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि London School of Economics में वैडिक मैठमेटिक्स पढ़ाई जाती है कि नहीं पढ़ाई जाती है, इसका कोई पता तो लगाए, और मैंने एक बाद एक महां के London School of Economics के डाइरेक्टर का एक statement पढ़ा था, उन्होंने यह कहा था, मुझे आश्चर यह होता है कि यह वैडिक मैठमेटिक्स भारत में क्यों नहीं पढ़ाई जाती है, अब यह कल्पना कर लिए, अब वैडिक मैठमेटिक्स हम पढ़ाएंगे तो हम, व से लिए कि कोई दाइत तो मिलता है, तो काम करने का आउसर भी मिलता है. आपका कभी आपकी लाइफ में के ऐसा कोई मोड आया जब आपने कहा बस हुआ, और नहीं करना चाहता मैं यह काम? नहीं, ऐसा मैंने नहीं सुचा, जब तक इस्वर में सामरत दे रखी है, तब तक जो भी बन सकेगा, जिस रूप में परमात्मा दाइत तो देगा, उस दाइत तो का अंदरवा करते रहेंगे, लेकिन दाइत तो हासिल करने के लिए कभी मर्यादा को तोड़ेंगे नहीं, मर्यादा का उलंगर नहीं करेंगे. आदे नडवानी जी भी हमारे लिए, आदर्श रहे हैं, यही लोग रहे हैं हमारे काल में, बंडी दिन्दिया जी पाध्याजी तो अच्छली मैं देखा नहीं था मैंने, लेकिन उनके विचारों से ही अच्छी तरह मैं परचित हूं, और उनहीं के बताए रास्ते पर हम बादे चलने हैं, धन्यवान सारा